आप सभी का स्वागत है दोस्तों रनभूमी मैंस पर दोस्तों अभी जो आरार्वी गुरूड़ी की परिच्छा हो रही है उसमें भी हर सिफ्ट में फिजिक्स निमेरिकल से विद्धुधारा से रिलेटेड उर्ज्या के विद्धुधारा के खपत पर रिलेटेड बहुत ज गलेटेटे निआता हैं तो आए दोस्तों चलिए विडियो को स्वरू करते हैं तो आईकना चता है कि विद्धुधारा पर बड़िक्रा पर अर्पीदेड गरोडर कि penit करिलो वार को हम लोग मदा आपके घर में और यह 100 वाट का बल्ब और यह रोजाना आपके घर में पांच घंटे चलता है कितना रोजाना अगर आप पांच घंटे चलाते तो एक दिन में इस बल्ब के जलनी से कुल कितना यूनिट विजली का खर्च आएगा यह आपको समझना होगा उर्जा की कर दिया अगर एक दिन का निकालना तो इंटू वन डे यारी वन को ना भी लिगे तो भी चलेगा तो एक दिन का हमें यह मिल गया तो क्या आया वही गुणा करके सो गुणे पांच यानी की मिल गया हमें पांग सो और यह क्या निकला मेरे बच्चोओ वाट आवर निकला है ना वाट आवर मगर देखीये विदुति यह खर्च का जो इकाई हो अजा, देख divorce का किलो वाट आवर में यानी मेरे बच्चो इसे आपको किलो वाट आवर में बटा दो यानि दसमुलब पांच यानि जीरो दसमुलब पांच यहीं हो जाएगा किलो वाट आवर और सौट में इसी को हम बोलते हैं 0.5 यूनिट यहीं हो गया आपका इकाई यूनिट तो यह बहुत महत्पून चीज़ है मेरे बच्चों यह आप सभी को जानना चाहिए इ इतना से तो कंसेप्ट क्लियर होई गया होगा कि कुछ भी दिया रहे वहिए आपको किलो वाट आवर में बदलना है तो वाट आवर में सभी रहेंगे हजार से आपको नीचे यहां डिवाइड करना ही पड़ेगा तो यह किलो वाट आवर में बदल जाएगा और किलो वाट कोस्टन बिलकुल आपके स्क्रीन पर सामने प्रस्तुत है दोस्तों देखिए कहा गया कि पंदरा सो वाट के हीटर द्वारा चार घंटे तक चलने में खर्च की गई उर्जा कितनी होगी तो उर्जा कितनी होगी ऑप्शन में देखिए यूनिट में आंसर उचा गया है तो य इसे बदलना चाहोगा या आपको यहां पर क्या करना है मेरे बच्चों एक 1000 से डिवाइड करना है, तब ये watt hour आपका किसमें बदल जाएगा मेरे बच्चों, ये watt hour आपका बदल जाएगा फिर आपका कीलो वाट आवर में, तो देखो हमने इसे रव करके भी आपको समझा दिया, पहले watt hour लिखना है, और देखना 1000 से जब डिवाइट करोगे तो kwh हो जाएगा kWh अब simple बस अब आपी से कटा दीजिए तो कितना हो गया दो दुनी 4, 2, 5, 10, 5, 15, 3, 2, 6 तो मेरे बच्चों कितना unit आ गया तो देखो 6 unit आ गया तो 6 kWh यानि उर्जा की खपत होगी और इसी kWh को हम लोग जानते हैं क्या होता है unit होता है आगई बात समझ में तो देखो यही kWh को ही एक unit बोलते हैं तो यानि answer हो जाएगा 6 unit यानि कि option number B आपका सही जवाब हो जाएगा तो एकदम basic से सुरू कर रहा हूँ ताकि जो बच्चे नए हैं बिलकुल वो भी देखकर के परिच्चा में एक number प्राप्त कर सके आईए दोस्तों देखिए अगला जो question है आपके screen पर यह और भी बहतरीन है देखिए कहा गया है एक 1000 watt की विद्धू तिस्त्री द्वारा खपत की गई उर्जा और 500 watt की विद्धू तिस्त्री द्वारा खपत की गई उर्जा में खाली जगा होगी अधिक कम आधिया समान तो मेरे बच्चों याद रखना ऐसे प्रश्न mcq में अक्सर पूछे जाते आपको तो मालो मेरे बच्चों कि जब यह एक 1000 watt का आई रन है तो यहां देखिए आपको समय नहीं दिया गया कि कि दिने देर तक चल रहा है यावी दोनों तब जब समय नहीं दिया जाएगा आपको तो आप यह माल लेना कि दोनों एक ही कोई निश्चित समय तक में चलें क्योंकि जैसे ही आप समय से गुणा करोगे तो क्या होगा कि मालो कम वाले को अगर मैं तीन घंडे तक चला दू तो यह पंद्रस हो जाएगा और यह अगर एक ही घंड़ा चलेगा तो आजार ही होगा तो इसके द्वारा उर्जा खपत ज्यादा हो जाएगी बात समझ में मगर यहांपर च्वसंट में देखी आपको समय नहीं दिया तो जब समय नहीं दिया रहेगा तो जिसका वाटेज ज्यादा उर्जा खपत करेगी तो इस प्रकार आपका आंसर क्या हो जाएगा बात समझ में आए चलते हैं अगले प्रसन की ओर अब देखिए दोस्तों अगला प्रशन देखिए परिक्षा में आया हुआ बहुत ही इंपोर्टेंट है कहा गया कि 100 वाट का एक बल्ब पांच घंटे प्रति दिन जलता है तो 30 दिन में 30 पैसा प्रति यूनिट 30 नहीं 50 पैसा प्रति यूनिट की दर से विदूत उर्जा पर खर्च कितना होगा तो मेरे बच्चों यही प्रशन भी सबसे ज्यादा पूछा जा रहा है प्रीबियस वाले भी आररवी ग्रूपडी और इंटी पीसी में पूछा गया था तो यह इंपोर्टेंट है आपके ए दर जो होगा यानि जो बिल यही तो आता है यूनिट में हम लोग एक यूनिट का दर से गुणा कर देते हैं तो वही विदूतिय खर्च निकल जाता आप यही इलेक्रिक बिल बनके हर महीने हमारे आता है आपके भी यही तरीके से आता है तो देखो भाईया 100 वाट है एक प्रति दिन पांच घंटे चल रहा है और कितना चल रहा है वही तीस दिन यानि तीस दिन का आपको बिल पूछा जा रहा तो लो भाईया आमने तीस से गुणा कर दिया यानि इतना वाट आवर आपका तीस दिन में जनरेट करेगा खपत होगी मास कीजेगा जनरेट नहीं है अगर मैं इसे एक सब्सक्राइब कर दूँर को चल उस्माजब फीजेखने जनरेट कीजेएurg सफिल चेलो अब busy चेंसल अगया कीतना पांच धिया पंदरा और आब का एक महिने में विदुती य उर जा Марपाजता कीघा कहाई सकते हैं βात 500 ग्लीवाट आवर को पंद्रा यूनिट कह सकते हैं न मेरे बच्चों 15 यूनिट कहेंगे अब देखो एक यूनिट का आपको रेट कितना दिया गुए और या साड़े साथ रुपईया तो एक सौरी माफ कीजिएगा साड़े साथ तो ऑप्सन है एक यूनिट का दाम दिया आपको पचास पैसा प्रति यून अगर हम रुपया में बदलेंगे तो देखो सो से डिवाइट करेंगे तो यह पैसा मिटा देंगे यह रुपया मबन गया अब एक यूनिट में इतना रुपया लग रहा है तो 15 यूनिट में कितना लगेगा इतना लगेगा अभी बात समझ में अभी आंसर जो आएगा खर्च आप देखो भईया कितना आ जाएगा पचास से गए दो बार में 15 का आदा कितना होता है साड़े साथ रुपया यानि कि वैया आपका आंसर हो जाएगा महिने का दिल कितना आएगा साड़े साथ रुपया 7.50 रुपीज आ गई बात समझ में तो देखो आप्शन नं आईए बाईया इतना सारा देख लिया दो कोश्यों और देख लेते हैं देखो कहा गया सो वाट वाले दस बल्ब प्रती दिन एक घंटा जलते हैं तो विद्दूत उर्जा का जो उपभोग होगा उसका मान क्या होगा तो मेरे बच्चों देखो यहाँ पर सो वाट फिर से जल रहे हैं मेरे बच्चों तो एक घंटा के लिए जल रहा है तो एक घंटा से भी गुणा कर दिया अब देखो यह वाट आवर हो गया तो हम इसे डैरेक्ट हजार से डिवाइड कर देंगे तो यह कितना हो जाएगा किलो वाट आवर हो जाएगा आगई बात समझ में यह सबसे इसे थोड़ा लेंदी करके पूछा जाए सकता परिक्चा में आईए उसे भी अमलुक देख लेते हैं अब देखें दोस्तों इस कुश्चन को थोड़ा गहर से देखियेगा यह थोड़ा लेंदी है जान गूचकर ऐसा कुश्चन लिया गया है ताकि आपको कटिन से कटिन परिस्तितियों के लिए भी तयार किया जा सकें देखे दोस्तों कहा गया है कि एक भोगता देनी चार घंटे के लिए 100 वाट के 5 लैंप जलाता है दो घंटे के लिए 125 वाट का एक टेलिफोन और एक घंटे के लिए 500 वाट का एक विद्धुत इस्तरी का उपयोग करता है तो 40 पैसे प्रती यूनिट की दर से प्रती दिन की कुल लोड का उर्जा बे कितना होगा यानि प्रती दिन का पूछा गया गौर करने वाली बात है प्रती दिन का तो हड़वड़ी में इसे 30 से मल्टिप्लाई मत कर देना मेरे भाई प्रती दिन का पूछा गया तो चलिए हम लोग इंडिवीज़नी पहले निकालते हैं तो चलिए सबसे पहले मैं लेंप का निकालता हूँ कि कितना वो लोग उर्जा खबत कर रहें तो लेंप का क्या है मेरे भाई तो देखो लेंब के बाद आ गया भईया मेरे टेलीफॉन तो टेलीफॉन का क्या दिया भईया तो दिया गया है दो गन्टे के लिए 125 watt का टेलीफॉन कितना telephone है तो एक है तो एक से ही multiply करेंगे तो 125 दुना 1800 watt हो गया भाईया यानि telephone एक दिन में 1800 watt की उर्जा की कपत कर रहा है उसके बाद देखो भाईया क्या दिया है उसके बाद दिया है iron जो आपका प्रेस दिया है तो देखो हम लोग यहां लिए देते हैं प्रेस इस्तिरी क्या दिया भाईया एक इस्तिरी है और 500 वाट का उर्जा का कपत कर रहा है प्रति दिन तो भाईया कितना हो जाएगा तो यह 500 वाट ही हो जाएगा आ गई बात समझ में तो देखो यहां अब देखो तीनों अपने निकाल लिया कि कुल कितना कपत कर रहा है तो इन सब को आईए जोड़ लीजिए तो दो हजार और पांसो पचीस तो यानि 2750 यानि मैं कह सकता हूं कि 2750 वाट यह सभी मिल करके और जा की कपत कर रहे है 2750 वाट अब देखो यह तो वाट है आपको इकाई में बदलना है यूनिट में बदलना है तो देखो भहिया हम क्या करेंगे यह 2750 वाट को अगर हम 1000 से डिवाइड कर देंगे तो यह क्या बन जाएगा मेरे भाई किलो वाट आवर बन जाएगा है ना तो देखो यह 00 कड़ गया 202 इधर सिफ्ट हो जाएगा पॉइंट तो 2.75 किलो वाट आवर तो 2.75 किलो वाट आवर को ही तो अपन 2.75 यूनिट कहेंगे आ गई बात समझने तो देखो एक दिन में इन तीनों विदूतिय उपकरणों के चलने से कुल कितना खर्च खपत हो रहा है तो 2.75 अब आपको आंसर रुपिया में पूछा गया है तो देखिए आपको दर दिया है वो कितना है मेरे बच्चों तो 40 पैसा प्रती यूनिट तो मेरे बच्चों 2.75 यूनिट है और 40 पैसा प्रती यूनिट है 40 को 100 से डिवाइड कर दो तो रुपिया में बन गया तो देखो यहां से आपको मिल जाएगा कि कुल कितना रुपिया आपका खर्च हो रहा है तो देखो यह 0-0 कड़ गया भई दो दुनी चार दो पंचे दस पांच से कटा दो पचे पचीस फिर पचे पचीस दसमलो गुणे दो यानि दो पंचे दस दस और एकी ग्यारा एक अंक के वाल आपका यहां पर दसमलो आ जाएगा है ना तो यहां पर कितना हो गया मेरे भाई तो कितना हो जाएगा तो देखो भाई यहां पर पांच से डिवाइट के जाएगा नि तो पॉइंट तो भाई यहां होगा यानि दसमलो पांच पांच हो गए है ना और यहां दो से गुणा करोगे तो दो पंचे दस दो बैद दस एकी ग्यारा दोंके वाल दसमलो यानि व पकड़ा गया था क्योंकि पिछले बार देखा गया है कि थोड़ा इलेक्रिकल एक्लाइंसे बढ़ा करके दे दिया जा रहा था कि तीन चार आपको उपकरन देते ताकि बच्चों का टाइम किल हो तो बहिए चुटकियों में अब तो भरबली सीख गया हो तो भरबली निकाल करके जोड़के हजार से डिवाइड करना रेट से गुणा कर देना चुटकियों में एक नंबर आ गया और भीड़ से अलग हो जाओगे इसकी तो गैरिंटी है तो चलिए दोस्तों अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगे तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा ज् मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद जय भारत